नमस्कार, आज हम पढ़ेंगे mitochondria के बारे में। Mitochondria सेल के एनर्जी प्रोडक्शन से रिलेटेड ऑर्गेनली हैं। सेल की फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी इनकी संख्या को निर्धारित करती है। ग्रोइंग, डिवाइडिंग और एक्टिवली सिंथेसाइजिंग सेल्स में ये ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, क्योंकि वहाँ ऊर्जा की आवश्यकता ज़्यादा होती है। एक सेल में उपस्थित समस्त mitochondria कॉन्ड्रियोम कहलाते हैं। आज हम mitochondria की संरचना, इसके कार्यों एवं इसके सेमी ऑटोनॉमस नेचर के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले अध्ययन करते हैं mitochondria की संरचना का। Mitochondria की संरचना में इसकी मेम्ब्रेन्स, इसमें उपस्थित क्रिस्टी, ऑक्सीसोम्स और मैट्रिक्स का अध्ययन करेंगे। मेम्ब्रेन्स में आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन, इनके मध्य पाए जाने वाले इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, मैट्रिक्स में उपस्थित एंजाइम्स, डीएनए, आरएनए और राइबोसोम्स को देखेंगे। यह चित्र हमें mitochondria की संरचना को समझने में मदद करेगा। Mitochondria दोहरी झिल्ली परिबद्ध कोशिकांग हैं। आप इस चित्र में आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन को देख सकते हैं। इन दोनों मेम्ब्रेन्स के मध्य के स्थान को इंटर मेम्ब्रेन स्पेस या आउटर चैम्बर कहते हैं, जिसमें एक द्रव भरा होता है। बाहरी और आंतरिक झिल्लियाँ प्रोटीन व लिपिड के प्रकार, उनकी मात्रा एवं अपनी प्रॉपर्टीज़ में भिन्न भिन्न होती हैं। बाहरी झिल्ली स्मूथ और फ्रीली परमेबल होती है, जिसके लिपिड्स में कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। इनर मेम्ब्रेन सेमी परमेबल होती है, जो mitochondria से पदार्थों के आदान प्रदान को नियंत्रित करती है। इसमें श्वसन से संबंधित इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के एंजाइम्स पाए जाते हैं। इनर मेम्ब्रेन अंदर की तरफ अंतर्वलित होती है। ये देखिए, यहाँ हमें इनर मेम्ब्रेन के अंगुली नुमा इनफोल्डिंग्स अंतर्वलन दिखाई दे रहे हैं। इन्हें क्रिस्टी कहते हैं। ये क्रिस्टी mitochondria के इनर सरफेस एरिया को बहुत बढ़ा देती हैं, जिससे इसमें बहुत सारे एंजाइम्स आ सकते हैं। मेटाबॉलिकली एक्टिव सेल्स में इन क्रिस्टी का नंबर ज़्यादा होता है।
इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पर ही लॉलीपॉप जैसी या ऑलपिन जैसी सूक्ष्म संरचनाएँ भी पाई जाती हैं, जिन्हें ऑक्सीजोम्स या एलिमेंट्री पार्टिकल्स कहते हैं। ये एक ऑक्सीजोम है। ये देखिए छोटे छोटे आपको कई बहुत बड़ी संख्या में लगे हुए दिखाई दे रहे हैं। इसकी संरचना को और विस्तार से देख लेते हैं। एक ऑक्सीसोम के तीन भाग होते हैं। पहला भाग गोल हेड पीस, इसे F1 सब यूनिट भी कहते हैं। दूसरा भाग बेस पीस या F F zero sub sub unit और तीसरा इन दोनों को जोड़ने वाला स्टॉक। इसीलिए ऑक्सीसोम्स को F zero F one complex भी कहते हैं। वास्तव में ये ATPase या एटीपी सिंथेटेज एंजाइम्स होते हैं, जो एटीपी निर्माण का कार्य करते हैं। अब आते हैं इनर मेम्ब्रेन के अंदर परिबद्ध स्थान, जिसे इनर चैम्बर कहते हैं, उसके बारे में अध्ययन करने में। इसमें एक द्रव भरा होता है जिसे मैट्रिक्स कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में proteins, lipids, ribosomes, DNA, RNA, कुछ विशेष आयंस, क्रिस्टल्स और ग्रेन्यूल्स, कई तरह की चीज़ें पाई जाती हैं। इसमें जो प्रोटीन्स पाए जाते हैं वो मुख्यतः श्वसन से संबंधित क्रेब्स साइकिल के होते हैं, जो एनर्जी प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं। इनमें मिलने वाले राइबोसोम्स 70S प्रकार के होते हैं, जो प्रोकैरियोटिक सेल के समान हैं। इसमें डीएनए भी पाया जाता है, जो सर्कुलर होता है। इसके साथ तीनों तरह के आरएनए, आरआरएनए, टीआरएनए और एमआरएनए भी पाए जाते हैं।
इस प्रकार mitochondria की स्ट्रक्चर में डिफरेंट पार्ट्स होते हैं। अब पढ़ते हैं mitochondria के फंक्शंस को। mitochondria को पावर हाउस ऑफ सेल्स कहते हैं क्योंकि ये एरोबिक रेस्पिरेशन और एटीपी जनरेशन की साइट होते हैं। हमने देखा था जब हमने इसकी स्ट्रक्चर पढ़ी थी कि श्वसन से संबंधित क्रेब्स साइकिल के एंजाइम, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के एंजाइम्स, ये सब mitochondria में मिलते थे। इसके अतिरिक्त mitochondria कई महत्वपूर्ण बायोमोलिक्यूल्स के निर्माण के लिए इंटरमीडिएट्स, मध्यवर्ती पदार्थ भी प्रदान करते हैं। फैटी एसिड सिंथेसिस के एंजाइम्स भी mitochondria में पाए जाते हैं। कोशिका के अंदर कैल्शियम आयन की कंसंट्रेशन को भी mitochondria कंट्रोल करता है। अब पढ़ते हैं mitochondria की ऑटोनॉमी और बायोजेनेसिस के बारे में। mitochondria की विशिष्टता है कोशिका में इसका सेमी ऑटोनोमस होना, अर्ध स्वायत्तशासी कोशिकांग होना। कोशिका में मिलने वाले सभी सेल ऑर्गेनली सेमी ऑटोनोमस नहीं होते, लेकिन हमने कहा कि mitochondria सेमी ऑटोनोमस हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि इसमें कुछ गुण पाए जाते हैं। ये सेल्फ डुप्लीकेशन यानी रेप्लिकेशन के लिए सक्षम होते हैं। नए mitochondria पहले से उपस्थित mitochondria के विभाजन से बनते हैं। सेल्स इन्हें रॉ मटेरियल से नहीं बना सकती, ये इनका विशिष्ट गुण है। इनमें सेमी ऑटोनॉमस होने के लिए पूरा सिस्टम पाया जाता है। इनमें जेनेटिक इंफॉर्मेशन मिलती है डीएनए के रूप में। ये सेल्फ ट्रांसक्राइब कर सकते हैं आरएनएस को। तीनों प्रकार के आरएनए, टीआरएनए, आरआरएनए और एमआरएनए इनमें मिलते हैं। प्रोटीन मेकिंग मशीनरी, राइबोसोम्स इनमें मिलते हैं। Energy producing mechanism, respiratory enzymes इनमें मिलते हैं। और ये मेम्ब्रेन मटेरियल और स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स और एंजाइम्स को भी बना सकते हैं। इस प्रकार काफ़ी काम अपने स्ट्रक्चर और फ़ंक्शन से संबंधित ये खुद कर सकते हैं। हालाँकि सभी प्रोटीन्स ये स्वयं संश्लेषित नहीं कर सकते, कुछ ही कर सकते हैं। कुछ अन्य आवश्यक प्रोटीन्स जो हैं वो इन्हें केंद्रक के डीएनए द्वारा बनाए गए जो हैं वो चाहिए होते हैं, जो साइटोप्लाज्म से इनके अंदर प्रवेश करते हैं। लेकिन फिर भी क्योंकि इनमें खुद एक सिस्टम है बहुत सारी चीज़ों का, इसलिए ये सेमी ऑटोनॉमस कहलाते हैं। mitochondria में डीएनए की उपस्थिति को समझाने के लिए, इनकी सेल्फ रेप्लिकेटिंग एबिलिटीज़ को समझाने के लिए एक सिद्धांत दिया गया जिसे एंडोसिम्बायोटिक थ्योरी कहते हैं। सिम्बायोटिक शब्द सिम्बायोसिस से बना है। सिम्बायोसिस का अर्थ ऐसा संबंध जिसमें दो जीवों को एक दूसरे से पारस्परिक लाभ मिलता है। ऐसा मानते हैं कि पूर्व में mitochondria एक इंडिपेंडेंट बैक्टीरिया था, इंडिपेंडेंट ऑर्गेनिज्म था। यह ऑर्गेनिज्म बाद में एक बड़ी यूकैरियोटिक सेल के संपर्क में आया, इसके अंदर प्रवेश कर गया। अब जब ये mitochondria उस यूकैरियोटिक सेल के अंदर पहुँच गया तो इससे यूकैरियोटिक सेल और mitochondria दोनों को फायदे हुए। यूकैरियोटिक सेल को mitochondria के माध्यम से एनर्जी मिलनी शुरू हुई एटीपी प्रोडक्शन से, और mitochondria को यूकैरियोटिक सेल से सुरक्षा मिली। तो ये जो एंडोसिम्बायोटिक रिलेशन था, इस रिलेशन की वजह से दोनों पार्टनर्स mitochondria और यूकैरियोटिक सेल, इन दोनों को बेनिफिट हुआ। इस तरह इवोल्यूशन के अंदर mitochondria क्योंकि पूर्व में एक इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस रखते थे, इसीलिए इनमें आज भी वो ऑटोनॉमस नेचर जो है वो कुछ मात्रा में उपस्थित है। इस थ्योरी को प्रोकैरियोटिक सिम्बायोटिक माइटोकॉन्ड्रियल ओरिजिन के लिए सबसे वैलिड थ्योरी माना जाता है। इस प्रकार आज हमने mitochondria की स्ट्रक्चर, उसके फंक्शन और इसके ओरिजिन को पढ़ा।